Hello student, welcome to Unite classes. अब हम करेंगे class10 का exercise 2.3 question 1, divide the polynomial p x, मतलब क्या एक पोलिनोमियल है p x by the polynomials g x, मतलब क्या एक पोलिनोमियल जी एक्स है, and find the quotient and remainder in each of the following. तो इसमें क्या यूज करेंगे, एक डिविडेंड होगा, तो ये क्या है, जो सबसे बड़ा पावर हो उसको क्या लेंगे हम, डिविडेंड। तो डिविडेंड क्या है हमारा, P, P x equal to क्या होगा, डिवाइजर, वो क्या होगा जी एक्स इंटू क्वोशंट, वो क्या होगा Q x plus remainder R x. मतलब क्या होगा ये, ये होगा डिवाइजर, सॉरी ये डिविडेंड, ये डिवाइजर, ये क्वोशंट प्लस रिमाइंडर। ये मेथड हम यूज करेंगे। अब इसको डिवाइड कैसे करेंगे, तो हम नॉर्मल मेथड जैसे हम डिवाइड करते हैं, किसी भी नंबर को डिवाइड करना है, फॉर एग्जांपल आपको वन टू फाइव को डिवाइड करना है ट्वेंटी फाइव से, तो कैसे करोगे, बीच में वन टू फाइव लिखोगे, यहाँ पे वन टू फाइव लिखोगे और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लिखोगे। वैसे ही हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो चलो अप्लाई करते हैं। तो क्या फर्स्ट पार्ट है हमारा, पी एक्स दिया हमको x cube minus three x square plus five x minus three और जी एक्स क्या दिया है एक्स स्क्वायर माइनस टू। तो यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले हम डिविडेंड लेंगे। अब डिविडेंड कैसे लिखेंगे, तो डिविडेंड हाईएस्ट पावर से जाएंगे। सबसे पहले हाईएस्ट पावर होगा, उससे उससे छोटा, उसके बाद उससे छोटा। तो यहाँ पे हाईएस्ट पावर क्या है, एक्स क्यूब है, तो सबसे पहले एक्स क्यूब लिखेंगे, उसके बाद थ्री एक्स स्क्वायर, उसके बाद क्या आएगा फाइव एक्स और माइनस थ्री। अब यहाँ पे हम डिवाइजर लिखेंगे, तो डिवाइजर क्या है हमारे पास, एक्स स्क्वायर माइनस टू। अब इसको डिवाइड कैसे करते हैं, तो सिंपल मेथड में मैं आपको समझाता हूँ। तो आप ऊपर लो, ऊपर क्या लोगे, डिविडेंड का सबसे पहला टर्म, तो वो क्या है एक्स क्यूब, और उसको डिवाइड करोगे डिवाइजर का सबसे पहला टर्म, तो वो क्या है एक्स स्क्वायर। तो क्या मिलेगा हमको, x cube minus x square, वो क्या होगा एक्स, क्या होगा वो एक्स। ये कट करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा एक्स, तो ऊपर क्या लिखेंगे हम एक्स। अब ये एक्स को डिवाइजर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो कैसे करते हैं, यहाँ पे हम चेक करते हैं। तो x into x square minus two, तो क्या होगा x square x into x square क्या होगा एक्स क्यूब, और एक्स इंटू टू क्या होगा टू एक्स। मतलब क्या हम ये यहाँ पे लिखेंगे, तो एक्स क्यूब, क्यूब के नीचे क्यूब वाली टर्म लिखेंगे, तो क्या आएगा यहाँ पे एक्स क्यूब। अब यहाँ पे टू एक्स है तो फाइव एक्स के नीचे लिखेंगे माइनस टू एक्स। आया समझ में। अब, अब ये दोनों को, ये दोनों को क्या करेंगे हम सेपरेट करेंगे, मतलब प्लस है तो माइनस करेंगे, माइनस है तो प्लस करेंगे। तो यहाँ पे इसकी साइन प्लस है, मतलब यहाँ पे माइनस होगा, और यहाँ पे माइनस है तो माइनस माइनस क्या होगा प्लस, मतलब यहाँ पे हम प्लस करेंगे। तो ये क्या होगा plus x cube minus x cube cancel, और ये five x minus two x, तो क्या होगा five x minus two x क्या होगा, sorry five x plus two x, वो क्या होगा सेवन एक्स। अब इसको एज it is लिखेंगे यहाँ पे, तो क्या होगा थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ पे प्लस साइन है तो प्लस साइन, और ये minus three as it is नीचे। अब हम क्या करेंगे, अब, अब हम वापस वही मेथड यूज करेंगे। तो यहाँ पे डिविडेंड का जो भी क्वोशंट है, जो भी फर्स्ट टर्म है वो लेंगे। तो यहाँ पे क्या है हमारे पास थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन करेंगे डिवाइजर, तो डिवाइजर का क्या है फर्स्ट टर्म एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर आएगा। अब ये दोनों कैंसिल, तो क्या आंसर आएगा माइनस थ्री, मतलब हम माइनस थ्री ऊपर यूज करेंगे। अब हम क्या करेंगे, माइनस थ्री को डिवाइजर से सबसे मल्टीप्लाई करेंगे, तो minus three into x square minus two, तो क्या होगा minus three into x square, क्या होगा minus three x square, minus minus क्या होगा प्लस, प्लस थ्री टू जा क्या होगा सिक्स, तो क्या आएगा हमारे पास माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे लिखेंगे हम माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस सिक्स, तो क्वोशंट के नीचे क्या लेंगे कांस्टेंट टर्म आया समझ में। अब हम, अब हम क्या करेंगे, साइन चेंज करेंगे, मतलब यहाँ पे माइनस है तो क्या होगा प्लस, और यहाँ पे प्लस है तो वो क्या होगा माइनस। अब यहाँ पे माइनस प्लस क्या होगा कैंसिल, ये इसको एज it is नीचे लाएंगे तो क्या होगा प्लस सेवन एक्स, और यहाँ पे माइनस थ्री माइनस सिक्स क्या होगा माइनस नाइन। अब आप डिवाइड वहां तक करोगे जहां तक आपको क्वोशंट टर्म नहीं मिलती, मतलब कांस्टेंट टर्म। कांस्टेंट टर्म का मतलब क्या कि वेरिएबल फ्री, उसको क्या बोलते हैं कांस्टेंट टर्म। तो जा इसको वहां तक आप डिवाइड करोगे जहां तक आपको कांस्टेंट टर्म नहीं मिलती, मतलब यहाँ पे कांस्टेंट टर्म मिल गई तो ये क्या होगा हमारा, ये होगा हमारा क्वोशंट और ये होगा हमारा रिमाइंडर। तो हमारा क्या होगा Q X, Q S equal to क्या होगा एक्स माइनस थ्री, मतलब क्या बोलते हैं इसको क्वोशंट, और ये क्या है रिमाइंडर, तो क्या है आर एक्स। तो आर एक्स इक्वल टू क्या मिला हमको सेवन एक्स माइनस सेवन। अब हम करेंगे next question, question number two, same method से। अब हम करेंगे second question, P x equal to क्या दिया हमको x raise to four minus three x square plus four x plus five, और जी एक्स क्या दिया x square plus one minus x. तो यहाँ पे भी हम सेम यूज करेंगे, P x equal to g x into Q x plus R x. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सब इसको सबसे पहले रीअरेंज करेंगे किसके टर्म में, सबसे पहले हाईएस्ट लिखेंगे, हाईएस्ट पावर लिखेंगे, उससे छोटा, उससे छोटा और उससे छोटा। तो हम चेक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले क्या आएगा एक्स रेस टू फोर, उसके बाद क्या आएगा एक्स रेस टू थ्री, तो यहाँ पे नहीं है तो हम क्या लिखेंगे zero plus x raise to three, उसके बाद क्या आएगा थ्री एक्स स्क्वायर, उसके बाद क्या आएगा फोर एक्स और उसके बाद प्लस फाइव। तो ये क्या है हमारा डिविडेंड, वो क्या है पी एक्स। अब क्यू एक्स लिखेंगे मतलब डिवाइजर, वो क्या होगा एक्स स्क्वायर, उसके बाद क्या लिखेंगे माइनस एक्स प्लस वन। उसके बाद मैंने क्या बोला था, सबसे पहले हम डिविडेंड में से सबसे पहले टर्म लेंगे, सबसे पहले फर्स्ट टर्म कौन सी है एक्स रेस टू फोर, तो सबसे पहले हम एक्स रेस टू फोर लेंगे, उसको डिवाइड करेंगे डिवाइजर के फर्स्ट टर्म से। तो फर्स्ट टर्म क्या है एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या आएगा एक्स स्क्वायर, तो इसको हम आप डिवाइड करोगे तो क्या आएगा x raise to four minus upon x square, वो क्या होगा एक्स रेस टू टू। अब हम क्या करेंगे ऊपर एक्स रेस टू टू लिखेंगे, अब एक्स रेस टू टू को मल्टीप्लाई करेंगे पूरे डिवाइजर से, तो क्या होगा x square into x square minus x plus one, तो क्या मिलेगा हमको x square into x square, क्या होगा एक्स रेस टू फोर। अब x square इंटू माइनस एक्स, तो क्या होगा? Minus x cube x square plus one, क्या होगा? X square into plus one क्या होगा? एक्स स्क्वायर, मतलब ये ऊपर। अब हम यहाँ पे लिखेंगे तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे एक्स रेज टू फोर, अब यहाँ पे माइनस एक्स क्यूब, तो यहाँ पे लिखेंगे हम माइनस एक्स क्यूब, उसके बाद क्या है? प्लस एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे आएगा plus x square, plus x square. अब हम माइनस करेंगे तो यहाँ पे माइनस साइन आएगी, ये माइनस माइनस क्या होगा? प्लस, ये प्लस माइनस क्या होगा? माइनस। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे x raise to four minus minus x raise to four, ये दोनों कैंसिल होगा। अब यहाँ पे zero x raise to three है और यहाँ पे एक्स रेज टू थ्री है, तो क्या आएगा? Plus x raise to three as it is. अब यहाँ पे करेंगे तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर, तो क्या होगा? माइनस माइनस प्लस, तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे इसको एज it is नीचे लेंगे हम, तो क्या आएगा? प्लस फोर एक्स और यहाँ पे प्लस फाइव। अब वापस वैसे ही हम करेंगे तो डिविडेंड क्या, सबसे पहले टर्म लेंगे तो फर्स्ट टर्म क्या है? एक्स क्यूब, उस, उसको डिवाइड करेंगे डिवाइजर के फर्स्ट टर्म से, वो क्या है? एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे आएगा, तो x cube minus upon x square क्या होगा? एक्स। अब ये एक्स को पूरे डिवाइजर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वो क्या है? X square minus x plus one, तो क्या मिलेगा हमको? X square into x into x square क्या होगा? एक्स क्यूब, उसके बाद क्या है? माइनस एक्स इंटू एक्स क्या होगा? X square plus x into plus one क्या होगा? एक्स। तो हम यहाँ पे लिखेंगे तो क्या आएगा? सबसे पहले एक्स क्यूब, उसके बाद क्या आएगा? माइनस एक्स स्क्वायर, उसके बाद क्या आएगा? Plus x. अब यहाँ पे हम माइनस करेंगे तो ये प्लस है, यहाँ पे माइनस साइन आएगी, ये माइनस माइनस क्या होगा? प्लस, प्लस माइनस क्या होगा? माइनस, मतलब हम सबको क्या कर रहे हैं? सेपरेट कर रहे हैं। तो एक plus x cube minus x cube क्या होगा? दोनों कैंसिल। यहाँ पे माइनस फोर एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे x is to four x, x square है, लेकिन यहाँ पे प्लस है, क्या है हमारे पास? Minus four x square plus x square, तो प्लस माइनस क्या होगा? माइनस, तो फोर माइनस वन क्या होगा? थ्री, तो क्या सबसे पहले आएगा? थ्री एक्स स्क्वायर। अब साइन चेक करेंगे तो बड़े नंबर कौन सा है? माइनस फोर एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या आएगा? साइन माइनस की, तो क्या आएगा? माइनस थ्री एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे प्लस फोर एक्स और माइनस एक्स क्या होगा? फोर माइनस वन थ्री, तो क्या आएगा? प्लस थ्री एक्स और यहाँ पे plus five as it is. अब हम वापस यूज़ करेंगे वही मेथड। अब हम आगल करेंगे तो आगल भी सेम करेंगे कैसे? सबसे पहले डिविडेंड की का फर्स्ट टर्म लिखेंगे, मतलब फर्स्ट टर्म क्या है डिविडेंड का first term minus three x square, तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर उसको डिवाइड करेंगे डिवाइजर का फर्स्ट टर्म, तो वो क्या है? एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर आएगा, ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर क्या होगा? कैंसिल, तो क्या आएगा? माइनस थ्री, तो यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे माइनस थ्री। सॉरी मैं यहाँ पे कुछ लिखने का भूल गया हूँ, यहाँ पे क्या आया था हमारे पास?
हाँ प्लस एक्स था, और यहाँ पे क्या आएगा? Minus three, plus x minus three. तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री इंटू क्या आएगा? X square minus x plus one. तो क्या मिलेगा हमको? Minus three into x square क्या होगा? Minus three x square, minus three into minus x, तो माइनस माइनस क्या होगा? प्लस थ्री इंटू एक्स क्या होगा? Three x, minus three into one क्या होगा? Minus three. अब यही वैल्यू हम कहाँ लिखेंगे? यहाँ पे लिखेंगे, तो क्या मिलेगा हमको? Minus three x square plus three x minus three. अब यहाँ पे हम माइनस माइनस, ये माइनस माइनस क्या होगा? प्लस, प्लस माइनस क्या होगा? माइनस, और ये प्लस माइनस क्या होगा? माइनस। आया समझ में? अब यहाँ पे ये दोनों कैंसिल होगा, ये दोनों कैंसिल, और प्लस फाइव माइनस थ्री क्या होगा? टू, क्या होगा? टू। तो क्या मिला हमको? सबसे पहले हमको क्या मिला? क्यू एक्स, मतलब क्वोशंट क्या मिला? तो क्वोशंट हमारे पास है क्यू एक्स इक्वल टू क्या है? X square plus x minus three, और रिमाइंडर क्या मिला हमको? R x equal to two. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री। अब हम आगे करेंगे तो सर, अब इसमें भी सेम मेथड यूज़ करेंगे। ये फर्स्ट टर्म डिविडेंड की फर्स्ट टर्म लेंगे तो वो क्या है? माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर उसको डिवाइड करेंगे डिवाइजर की फर्स्ट टर्म से, वो क्या है? एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर क्या होगा? कैंसिल, तो क्या मिलेगा हमको? माइनस थ्री। तो यहाँ पे हम माइनस थ्री यूज़ करेंगे। अब माइनस थ्री को सब पूरे डिवाइजर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो क्या है? Minus three into x square minus x plus one. अब minus three into x square क्या होगा? माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, ये माइनस माइनस क्या होगा? प्लस। अब थ्री इंटू एक्स क्या होगा? थ्री एक्स, और यहाँ पे प्लस माइनस क्या होगा? Minus, minus three into one क्या होगा? थ्री, तो माइनस थ्री आएगा। मतलब क्या यूज करेंगे यहाँ पे? Minus three x square plus three x minus three. अब यहाँ पे हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और ये माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है। ये माइनस माइनस क्या होगा? प्लस, ये प्लस माइनस क्या होगा? माइनस, और ये माइनस माइनस क्या होगा? प्लस। तो ये दोनों कैंसिल होगा, ये प्लस ये माइनस, ये दोनों cancel, plus five plus three क्या होगा? आंसर एट आएगा। क्या आएगा आंसर? एट। मतलब क्या मिलेगा हमको? क्वोशंट इक्वल टू, मतलब क्यू एक्स इक्वल टू क्या मिलेगा? X square plus x minus three, और रिमाइंडर क्या मिलेगा हमको? प्लस एट। क्या मिलेगा? प्लस एट। मतलब ये क्यू एक्स क्या है? क्वोशंट है, और आर एक्स क्या है? रिमाइंडर है। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे। अब थर्ड क्वेश्चन करते हैं। तो पी एक्स क्या दिया हमको? X S two four minus five x plus six, और हमको क्यू एक्स क्या दिया है, सॉरी जी एक्स क्या दिया है? टू माइनस एक्स स्क्वायर। तो मैंने क्या बोला, सबसे पहले आप पी एक्स को अरेंज करोगे, सबसे पहले जो हाईएस्ट पावर है वो लिखोगे, उसके बाद उससे कम, उसके बाद उससे कम। तो यहाँ पे एक्स एस टू फोर सबसे पहले आएगा, तो यहाँ पे एक्स एस टू फोर आएगा। अब यहाँ पे आप चेक करोगे तो एक्स एस टू थ्री नहीं है, तो क्या लिखेंगे हम? Zero x S two three.
वापस चेक करोगे तो एक्स एक्स स्क्वायर भी नहीं है, तो क्या करेंगे हम जीरो एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पे माइनस फाइव एक्स और plus six as it is. अब यहाँ पे हम सेम करेंगे, रीअरेंज करेंगे, तो यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर है तो माइनस एक्स स्क्वायर पहले लिखेंगे, उसके बाद क्या करेंगे कांस्टेंट टर्म, वो क्या है प्लस टू। अब इसको डिवाइड करेंगे तो मैंने क्या बोला डिवाइड करने की ईजी मेथड, जो भी डिविडेंड है उसकी सबसे पहले फर्स्ट टर्म लेंगे तो वो क्या है एक्स इज टू फोर, और उसको डिवाइड करेंगे किस किससे, डिवाइजर की फर्स्ट टर्म से, वो क्या है माइनस एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे minus x square, x is to four upon x square क्या होगा एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे प्लस माइनस क्या होगा माइनस, तो यहाँ पे माइनस आएगा, मतलब यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर। उसके बाद क्या स्टेप होता है हमारा, माइनस एक्स स्क्वायर को पूरे डिवाइजर से मल्टीप्लाई करते हैं, तो क्या करेंगे minus x square into minus x square plus two, तो क्या मिलेगा माइनस माइनस क्या होगा plus x square into x square क्या होगा x is to four, minus plus minus क्या होगा minus x square into two क्या होगा माइनस टू एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक्स इज टू फोर और minus two x square x square के नीचे, तो क्या आएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर। अब ये क्या है प्लस है तो सेपरेट करेंगे, मतलब ये माइनस होगा और ये माइनस माइनस क्या होगा प्लस, ये दोनों कैंसिल। अब इसको इसको सॉल्व करेंगे तो zero x square plus two x square, तो क्या होगा प्लस टू एक्स स्क्वायर आएगा, ये ये एज it is नीचे आएगा, तो क्या होगा जीरो एक्स क्यूब, यहाँ पे प्लस ये minus five x as it is नीचे और प्लस प्लस सिक्स भी एज it is नीचे। अब वैसे ही हम आगे सॉल्व करेंगे तो जीरो एक्स क्यूब अपॉन करेंगे माइनस एक्स स्क्वायर, तो वो तो जीरो आएगा, कैसे zero x zero x cube upon minus x square, तो ये जीरो आएगा, मतलब ये यहाँ पे हम अप्लाई नहीं करेंगे, मतलब कौन सी उसके बाद वाली अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर है तो क्या होगा two x square upon minus x square, तो क्या होगा x square x square cancel, यहाँ पे टू आएगा और प्लस माइनस क्या होगा माइनस, तो हम क्या यूज़ करेंगे माइनस टू, क्या यूज़ करेंगे हम माइनस टू। अब यहाँ पे क्या करेंगे माइनस टू को पूरे डिवाइजर से मल्टीप्लाई, तो क्या होगा minus x square plus two, तो क्या होगा माइनस माइनस प्लस, ये टू एक्स स्क्वायर होगा, ये टू इंटू टू क्या होगा फोर, प्लस माइनस क्या होगा माइनस, तो यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास प्लस टू एक्स स्क्वायर और माइनस फोर। अब ये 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 एज it is आएगा, ये जीरो इंटू एनीथिंग क्या होगा जीरो, मतलब ये नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, ये प्लस है वो माइनस हो जाएगा और ये माइनस है वो क्या हो जाएगा प्लस, ये क्या आएगा ये दोनों कैंसिल, ये minus five x as it is और माइनस प्लस प्लस क्या होगा प्लस, मतलब सिक्स प्लस फोर क्या होगा टेन। तो हमारा क्या मिला क्यू एक्स, मतलब क्वेश्चन क्या मिला question minus x square minus two और रिमाइंडर क्या मिला Minus five x plus ten. मतलब हमने क्या किया इस वीडियो लेक्चर में, Exercise 2.3 का Question 1 किया। अगर इसमें आप किस, इसी में, इसमें किसी भी कुछ भी आपको डाउट हो तो आप क्या करो, इंस्टाग्राम पे आप मैसेज करो at the rate unite classes पर।